Hi everyone, जय श्री कृष्णा एंड होप कि आप सब लोग अच्छे होंगे, आपका दिन अच्छा गया होगा। और ये वीडियो आप प्लीज़ लास्ट तक वॉच करिएगा क्योंकि ये वीडियो जो है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है। मैं आपको इंपॉर्टेंट Preposition के बारे में बताने वाली हूँ एंड सो प्लीज़ इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा और लाइक कमेंट करना तो मत ही भूलिएगा। और हाँ, एक चीज़ और, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब करना भूल गए तो आपको न्यू कंटेंट नहीं मिल पाएंगे, जो हम न्यू वीडियोस पोस्ट करते हैं वो आपको मिल नहीं पाएगा। So please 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 I request you all to subscribe my YouTube channel. तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हम पढ़ने क्या वाले हैं। कल मैंने आपको बताया था कि कुछ इंपॉर्टेंट Preposition के बारे में, और आज भी हम वही पढ़ने वाले हैं क्योंकि Preposition जो है वो बहुत ही ज़्यादा है। एक तो है नहीं कि चलो ठीक है एक दो होता है पढ़ लेते हैं, और Preposition में हम बहुत सारी गलतियां कर देते हैं। हमें लगता है कि नहीं ये तो यहाँ पे ऐसा होना चाहिए, बट ऐसे कैसे हो सकता है। मतलब ऐसे हम छोटी-छोटी गलतियाँ बहुत कर देते हैं, चाहे वो इंग्लिश में हम बात करते वक्त हो या फिर उसके बाद हम ग्रामेटिकली मिस्टेक कर रहे हैं, मतलब जब हम लिख रहे हो, पढ़ रहे हो, इस तरह से। तो प्लीज़ आप ऐसी गलतियाँ मत करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं कि हम देखते हैं कि आज हम कौन से Preposition के पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम आते हैं बिलो और अंडर। आप सब लोग जानते हैं कि बिलो मतलब क्या होता है, नीचे। बिलो मतलब होता है नीचे और अंडर मतलब भी होता है नीचे। तो कहाँ हम बिलो लगाएंगे, कहाँ हम अंडर लगाएंगे? क्यों ना हम बिलो जहाँ लगाना चाहिए हम वहाँ पे भी तो अंडर लगा सकते हैं। प्रॉब्लम क्या है? जैसे बहुत सारे ऐसे होते हैं जो कि एक वर्ड का बहुत सारे मीनिंग होता है, तो हम वहाँ पे वो यूज़ करके नहीं, मतलब दूसरा वर्ड यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हम अगर आज के डेट की बात करें तो हम क्या करते हैं, कोई भी Facebook पे वो भले ही ख़राब ही फ़ोटो क्यों ना रहे, लेकिन एज अ फ्रेंड कि उसको बुरा ना लगे तो हम क्या लिखते हैं, नाइस पिक। तो हम नाइस पिक को तो बहुत कम यूज़ कर रहे हैं। हम नाइस पिक की जगह हम ब्यूटीफुल यूज़ कर देते हैं, वर्ड ऑसम यूज़ कर देते हैं, फैबुलस यूज़ कर देते हैं। तो इस तरह से हम बिलो की जगह हम अंडर भी तो यूज़ कर सकते हैं, प्रॉब्लम क्या है? बट नहीं, अगर आप बिलो की जगह अंडर यूज़ करते हैं तो उसमें क्या होता है कि हमारा गलती, उसका मीनिंग ही चेंज हो जाएगा। जैसे कि मैंने आपको एक बार बताया भी था कि हमें Preposition कहाँ रखना है कहाँ नहीं रखना है, ये बात का पता होना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए देखते हैं कि अंडर का यूज़ हम कहाँ करेंगे और बिलो का यूज़ कहाँ करेंगे। दोनों का एक्चुअली अर्थ जो होता है वो होता है नीचे, चाहे वो बिलो हो या फिर चाहे वो अंडर हो। बट इसका यूज़ क्या होता है, सामान्यतः हम क्या यूज़ करते हैं कि अंडर, सामान्यतः हम क्या करते हैं, जो अंडर होता है, अंडर का यूज़ हम वस्तु में फिजिकल कंटेंट में व्यक्त करते हैं, यानी सामान्यतः अंडर में वस्तु में फिजिकल कंटेंट व्यक्त होता है, बट बिलो, जो बिलो होते हैं, बिलो से कांटेक्ट व्यक्त नहीं होता है। सामान्यतः अंडर में वस्तु में फिजिकल कांटेक्ट होता है और बिलो में कांटेक्ट व्यक्त नहीं होता है। अब जैसे मैं आपको कुछ एग्जांपल बता रही हूँ, जैसे कि अगर मैंने बोला, सॉरी यहाँ पे मैं she put the book under the pillow. अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि she put the book under the pillow, तो यहाँ पे फिजिकल कांटेक्ट हो रहा है, यानी हम अगर कोई भी अगर पिलो के नीचे हम बुक्स रखकर रखेंगे तो जाहिर सी बात है फिजिकल कांटेक्ट होगा ही होगा, टच होगा ही होगा। बट अगर मैं ये एग्जांपल लिखूं कि she placed the lamp below the almirah, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि she placed the lamp below the almirah. अब यहाँ पे वो फिजिकल कांटेक्ट नहीं हो रहा है, तो जहाँ फिजिकल कांटेक्ट की बात हो तो वहाँ पे हम अंडर यूज़ करते हैं, जहाँ फिजिकल कांटेक्ट की बात ना हो वहाँ पे हम बिलो यूज़ करते हैं। बट एक चीज़ और मैं बता दूँ कि अंडर का मतलब क्या होता है, जूनियर। आप लोगों ने जो ऑफिस वगैरह में काम कर रहे होंगे वो तो जाहिर सी बातें सुन ही रहे होंगे और यूज़ भी करते होंगे जो बॉस वगैरह रहते हैं, तो हम वहाँ पे यूज़ क्या करते हैं, जैसे हम अक्सर बोलते हैं कि she is working under me, वो मेरे नीचे काम कर रही है, नहीं, या फिर हम लोग बोलते हैं ना you are working under me, यानी तुम मेरे से इस तरह से बात नहीं कर सकते, तुम मेरे नीचे काम कर रहे हो, ठीक है। So you are working under me, तो अंडर का मतलब होता है जूनियर, मतलब ये नहीं कि अंडर का मतलब सिर्फ नीचे होता है, अंडर का मतलब जूनियर से भी होता है। या फिर हम ये भी बोल सकते हैं कि he is under me, she is under me, you are under me. तो इस तरह से हम अंडर का अर्थ जूनियर से भी लगाते हैं। नेक्स्ट, जैसे मैंने कहा बिलो, तो बिलो का भी मतलब जैसे मैंने कहा बताया कि नीचे होता है, बट इसके अलावा भी कुछ होता है। बिलो का प्रयोग हम डिग्निटी के रेफरेंस में करते हैं, डिग्निटी।
अब जैसे हम लोग अक्सर ये बोलते हैं कि it is below his dignity to beg for mercy, it is below his dignity to beg for mercy. तो यहाँ पे जो मर्सी है तो बिलो का प्रयोग यानी हम डिग्निटी के लिए भी करते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है इन, विद इन। अब इन और विद इन तो बहुत ही कॉमन है, बहुत बार हम यूज़ करते हैं। तो इनका मैं बता दूं कि इनका अर्थ मतलब होता है मी, सबको पता है इनका मतलब होता है मी। एक इनका मतलब अंदर भी होता है, जैसे हम लोग बोलते हैं मे आई कम इन, तो वहाँ पे इन जो होता है वो एडवर्ब हो जाएगा। मैंने अपनी पहले ही वीडियो में बताया था जब मैं Preposition की क्लास स्टार्ट की थी, तो अगर वो वीडियो नहीं देखी हो तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर उसे देख लीजिएगा। तो इन एडवर्ब भी होता है। तो यहाँ पे बट इन जो मैं बता रही हूँ उसका मतलब होता है मी, और विद इन का मतलब होता है अंदर, सॉरी यहाँ पे अंदर। तो जैसे इन का हम यूज़ कहाँ करते हैं, इन मतलब यह दिए गए, पहले मैं आपको इनको डिफाइन करूंगी। इनका मतलब होता है में यह दिए गए टाइम के अंतिम बिंदु को व्यक्त करने के लिए प्रयुक्त होता है। यह अभी जब मैं आपको एग्जाम्पल बताऊंगी तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। यानी यह दिए गए टाइम के अंतिम बिंदु को व्यक्त करने के लिए होता है। इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ कार्य में लगने वाले समय को व्यक्त करता है। अब बहुत बार इसको यूज़ करते हैं इनको, लेकिन हमें टाइम पता नहीं होता कि हम सही यूज़ कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो यह का, यह इसका अर्थ ही होता है कार्य में लगने वाले टाइम को व्यक्त करता है। और विदिन क्या करता है, को विदिन को भी बता देती हूँ, फिर उसके बाद एग्जाम्पल बताती हूँ। विदिन का मतलब होता है अंदर अंदर, यानी यह दी गई समय सीमा को व्यक्त करता है। विदिन का प्रयोग तब हम करते हैं जब कार्य के उससे पहले ही पूरा होने की संभावना होती, जैसे हम लोग बोलते हैं दो घंटे में ये हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको एग्जाम्पल बता दूं। जैसे मैंने बोला कि she will complete, she, she will complete the work in a month. She will complete the work in a month, यानी वह ये काम एक महीने में कंप्लीट कर देगी। अब यहाँ पे देख रहे हैं जो इन यूज हुआ है, इन, तो इन क्या मतलब ये टाइम के अंतिम बिंदु को व्यक्त करता है कि ये काम जो है वो एक महीने में पूरा करेगी। और अगर मैं यही दूसरा बोलूं कि I can solve this question within an hour, यानी मैं ये क्वेश्चन जो है दो घंटे में सॉल्व कर सकती हूँ। तो यहाँ ने यहाँ पे समय सीमा को व्यक्त कर रहे हैं, यानी इसके अंदर ही मैं व्यक्त कर दूंगी, दो घंटे या एक घंटे जो भी आपका टाइम है, एक घंटे के अंदर मैं इस काम को यानी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकती हूँ। या फिर जैसे मैं बोलूँ she will write a book in a three months, यानी वो ये बुक किस कितने मंथ्स में काम पूरा करेगी, यानी लिखेगी तीन मंथ्स में। या फिर अगर मैं वही बोलूँ कि I can repair the car within two hours, तो वहाँ पे इन और विद इन कहाँ यूज हुआ है ये आप अच्छे समझ सकते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है एज और sorry ago, ago before. Next हमारा आता है ago and before. Actually ago मतलब आप देखें हो, अगो हम लोग बोलते हैं कि अगो, आप बहुत बार पढ़े होंगे। ये काम क्या होता है एक्चुअली, एगो का मतलब ही होता है पहले, बिफोर का भी मतलब होता है पहले, बट इसका मतलब कैसे, मतलब पहले क्या, किस सेंस में पहले, तो मैं आपको बता दूं। जो एगो होता है, एगो का यूज का क्या होता है, एगो का प्रयोग पास्ट की घटनाओं के लिए, एगो का प्रयोग कहाँ होता है, पास्ट की घटनाओं के लिए। जब हम पास्ट की बात कर रहे हो तब वहाँ पे हम एगो का यूज़ करते हैं। बट अगर हम बिफोर, यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि बिफोर का यूज़ हम कहाँ करते हैं। बिफोर का प्रयोग दो घटनाओं या कार्यों के संदर्भ में किया जाता है। अगर एग्जाम्पल मैं बोलूँ तो जैसे मैंने लिखा she came three days ago, यानी वो तीन दिन पहले ही यहाँ आई है। She came three days ago. But अगर मैं यही बात करूँ कि आप एग्जाम्पल्स को ध्यान से देखिएगा, the train had left before he reached the station. The train had left before the sorry before he reached the station, यानी उसके पहुंचने से पहले ही ट्रेन क्या हो गई, चली गई। तो यानी यहाँ पे दो घटनाओं का जिक्र हो रहा है, यानी एक तो उसका पहुंचना और दूसरा ट्रेन का चले जाना। तो दो घटनाओं कार्यों के संदर्भ में किया जा रहा है। तो बिफोर का यूज हम जब तब करते हैं जब दो घटनाओं कार्यों के की बात हो, और एगो का यूज तब हम करते हैं जब हमारे पास्ट की बात हो। अब नेक्स्ट आते हैं beside. These are prepositions and you will have to understand it. Sorry, beside.
बिसाइड। बिसाइड का मतलब क्या होता है? बिसाइड का मतलब होता है साथ में, बगल में, साथ में और बगल में। जबकि बिसाइड्स, देखिए एक मैंने बोला बिसाइड, एक होता है बिसाइड और एक होता है बिसाइड्स। तो प्लीज़ आप एक एक लेटर को हमें कहाँ रखना है, अगर आप एक लेटर को मिस कर देते हैं तो उसका पूरा मतलब चेंज होता है, तो please be careful. So beside का मतलब होता है, इस बिसाइड का मतलब क्या होता है, साथ में या बगल में। जबकि हमारा बिसाइड्स का अर्थ होता है अतिरिक्त, मतलब इन एडिशन टू होता है। अब जैसे मैं बोली कि Jyoti was sitting beside Pooja, Jyoti was sitting beside Pooja. तो यहाँ पे अब जो बिसाइड यूज हुआ, यानी बगल में, साथ में बैठी है, बगल में बैठी है, या फिर he was sitting beside Sarla, he was sitting beside whatever जो आप लगाना चाहते हो। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो बिसाइड हुआ है इसका मतलब होता है साथ में, यानी वो उसके साथ बैठी है, उसके बगल में बैठी है। बट अगर मैं यही बोलूँ कि she has a car besides a motorcycle, she has a car besides a motorcycle, यानी उनके पास जो है कार भी है, इसके अतिरिक्त उनके पास मोटरसाइकिल भी है। तो यहाँ पे उनके अतिरिक्त है, एडिशन, एडिशन बताया जा रहा है कि इसके अतिरिक्त भी उनके पास ये ऑप्शन है, उनके इसके अतिरिक्त, अतिरिक्त भी उनके पास ये चीज़ है, कार भी है और मोटरसाइकिल भी है। तो बिसाइड और बिसाइड्स को कहाँ लगाना है वो आप अच्छे से ध्यान रखिए। नेक्स्ट हमारा आता है बिटवीन। ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसमें हम बहुत ज़्यादा ही आ, गलत कर देते हैं। Between and among. Between का मतलब क्या होता है आप सबको पता होगा कि बिटवीन बीच में। एक्चुअली बिटवीन का प्रयोग सामान्यतः दो के बीच के लिए किया जाता है, यानी अगर दो लोग की बात हो तब हम वहाँ पे बिटवीन का यूज़ करते हैं। बट अगर हम दो से अधिक लोगों की बात करें तो वहाँ पे हम अमोंग का यूज़ करते हैं। यानी बिटवीन का प्रयोग सामान्यतः दो के बीच के लिए किया जाता है और अमोंग का यूज़ दो से अधिक के बीच के संदर्भ में किया जाता है। अगर दो लोग की ध्यान से सुनिएगा कि दो लोग की अगर हम बात कर रहे हैं तो वहाँ पे हम क्या यूज़ करेंगे, बिटवीन। अगर दो से अधिक लोग हैं तो वहाँ पे हम अमोंग का यूज़ करेंगे।
जैसे मैंने लिखा है कि he distributed his property between his two sons, two sons. तो यहाँ पे जो मैंने दो लोगों के बीच में बांटा गया, यानी वो अपनी प्रॉपर्टी को दो लोगों में, दो अपने बच्चों में, दो अपने बेटों में बांट दिए। तो यहाँ पे जब दो लोग की बात हो तब वहाँ पे हम बिटवीन का यूज़ करते हैं। बट अगर दो से अधिक, जैसे अगर मैं बोली कि he distributed his property among the poor, तो अमोंग द पुअर, अब पुअर में एक पुअर नहीं है, दो पुअर नहीं है, अधिक पुअर है, इसलिए हम वहाँ पे अमोंग का यूज़ किए हैं। एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ कि जो हमारे बिटवीन होते हैं, बिटवीन, बिटवीन का प्रयोग दो से अधिक के लिए तब किया जा सकता है जब वे आपस में क्लोजली एसोसिएटेड हो। एक बार शायद मैंने बिटवीन और अमोंग का यूज़ अपने, जब मैं नाउन या प्रोनाउन पढ़ा रही थी तब शायद मैंने जिक्र किया था, मुझे भी याद नहीं कि मैंने अपने कौन से वीडियो में किया था, बट किया था कहीं। सो बिटवीन का प्रयोग दो से अधिक के लिए तब भी तब किया जा सकता है जब वे आपस में क्या हो, क्लोजली एसोसिएटेड हो। अब क्लोजली एसोसिएटेड समझ नहीं आया, चलो ठीक है मैं आपको एग्जाम्पल बताती हूँ। अब जैसे मैंने बोला कि he inserted a needle between the close petals of water, sorry petals of flower. तो यहाँ पे क्या हुआ है, क्लोजली एसोसिएटेड है, इसलिए यहाँ पे हम क्या यूज करें, बिटवीन यूज करें। या फिर a treaty was signed between three parties, तो जब हम क्लोजली एसोसिएटेड हो, ऐसा कुछ हो, तब वहाँ पे हम बिटवीन का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है अमोंग एंड अमोंगेस्ट। जैसे मैंने आपको अभी अमोंग बताया, अमोंग, अमोंगेस्ट, दोनों का प्रयोग दो से अधिक के संदर्भ में होता है। अमोंग का भी यूज और अमोंगेस्ट का भी यूज। अगर इनके बाद वाक्य में द आता है तो अमोंग या अमोंगेस्ट का भी प्रयोग किया जा सकता है। लेकिन अगर इनके बाद यदि, मैं ध्यान से, मतलब ध्यान से सुनिएगा, लेकिन इनके बाद अगर वोवेल यानी स्वर से प्रारंभ होने वाला शब्द है तो अमोंगेस्ट का यूज होगा। अमोंगेस्ट का प्रयोग मतलब बहुत ही कम कम लोग यूज करते हैं, अक्सर सब अमोंग का यूज कर देते हैं। जैसे he distributed the toffees among the poor, या फिर हम अमोंगेस्ट भी लगा सकते हैं बिकॉज द आया है। तो अगर द आया है तो वहाँ पे हम अमोंग या अमोंगेस्ट दोनों का यूज कर सकते हैं। लेकिन इसके बाद क्या होना चाहिए, इन, इन, लेकिन इन यदि इनके बाद यदि स्वर से प्रारंभ होने वाला शब्द है तो अमोंगेस्ट का ही प्रयोग किया जाता है। जैसे he distributed the toffee amongst us. अब यहाँ पे यू एस, जैसे मैंने आपको बताया, मैं आपको एग्जांपल लिख के बता देती हूँ, आप ध्यान से देखिएगा। ही, जैसे मैंने लिखा है यहाँ पे, he distributed the toffees among amongst the poor. तो यहाँ पे जो हुआ है आप देख रहे हैं कि चाहे हम अमोंग भी लगा सकते हैं, अमोंगेस्ट भी लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों सही है। बट अगर हम वहाँ पे लग, अगर हम, अगर हमारा ऐसा सेंटेंस है कि ही डिस्ट्रीब्यूटेड टॉफीज, टॉफीज अमोंगेस्ट अस, तो यहाँ पे जो अमोंगेस्ट अस आया, देखिए मैंने स्वर से यहाँ पे स्टार्ट हुआ है प्रोनाउंसिएशन। जैसे मैंने आपको बताया था कि अमोंग या फिर अमोंगेस्ट का एक भी प्रयोग किया जा सकता है, लेकिन अगर इनके बाद कोई स्वर से प्रारंभ होने वाला शब्द है तो हम अमोंगेस्ट का ही यूज़ करते हैं, बट अमोंगेस्ट का यूज़ कम यूज़ होता है। ठीक है, तो ये रहा हमारी आज की वीडियो। अगर आज की वीडियो आपको अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलेगा। और एक बात और कि अगर आपके मन में भी ऐसा कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हमें हमसे आप पूछ सकते हैं और हमें अच्छा भी लगेगा कि आप पूछें रहे हैं। ठीक है, एंड जाते जाते मैं इतना ज़रूर बोलूँगी, अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब प्लीज़ करना मत भूलिएगा। ठीक है, ओके, गुड नाइट एवरीवन, शुभ रात्रि।